Hey guys, welcome back to my channel. I hope you all doing very well. तो आज की video होने वाली है baby diaper के ऊपर। इस video में हम न्यू बॉर्न बेबी के लिए एंड ज़ीरो टू वन ईयर तक के बेबी के डायपर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो video स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरा नाम है शिवानी और इस चैनल पर आपको बेबी केयर एंड पेरेंटिंग से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस मिलती हैं। तो अगर video पसंद आए आपको तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें जिससे आपको मेरी सारी वीडियोस ऑन टाइम मिलती रहें। तो video स्टार्ट करते हैं, let's start the video. तो जो भी न्यू मॉम्स होती हैं उनको बहुत ही कंफ्यूजन होती है कि हम अपने बेबी के लिए कौन सा डायपर यूज़ करें, कौन सा डायपर बेबी के लिए बेस्ट होगा जिससे बेबी को रैशेज ना हो या कोई भी इन्फेक्शन ना हो। तो ये सारी कन्फ्यूज़न रहती है एंड जब न्यू मॉम बनते हैं तो हमें कुछ भी पता नहीं होता है डायपर के बारे में। तो मुझे भी इस बारे में कोई नॉलेज नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे एक्सपेरिमेंट करके काफ़ी सारे ब्रांड्स के डायपर मैंने यूज़ किए हैं। उसके बाद मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँगी कि कौन से डायपर बेबी के लिए कंफर्टेबल होते हैं एंड साथ ही मैं इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि वो अफोर्डेबल भी हो, आपके बजट रेंज में होने चाहिए, क्योंकि डायपर ऐसी चीज़ है कि हमें काफ़ी टाइम तक यूज़ करना है एंड ज़्यादा एक्सपेंसिव अगर आप लोगे तो उससे आपके बजट पर भी इफ़ेक्ट पड़ सकता है। तो मैं आपको बताऊंगी बजट फ्रेंडली एंड काफ़ी चीज़ों का उसमें ध्यान भी रखेंगे कि वो बेबी की स्किन फ्रेंडली भी हो और आपके बजट में भी हो, यानी अफोर्डेबल भी हो। जब भी आप कोई डायपर ले रहे हो तो आपको तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको देखना है कि उसकी ऑब्जर्विंग कैपेसिटी कितनी है। जितनी ज़्यादा ऑब्जर्विंग कैपेसिटी होगी उतने लॉन्ग टाइम तक आपका डायपर चलेगा और इससे आपके बेबी को रैशेज भी नहीं होंगे। सेकंड, आपको देखना है कि डायपर की सॉफ्टनेस कितनी है। जितनी अच्छी सॉफ्टनेस होगी उतनी ही वो आपके बेबी की स्किन फ्रेंडली होंगे और इससे भी आपके बेबी को कोई भी रैशेज नहीं होंगे। थर्ड है, डायपर की फिटिंग एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए, ना ही वो बड़ा होना चाहिए और ना ही छोटा होना चाहिए। अगर छोटा बड़ा डायपर होगा तो क्या होगा कि डायपर लीकेज होगा और नमी की वजह से आपके बेबी को रैशेज हो सकते हैं। तो ये तो बात हो गई कि किस तरीके से डायपर चूज़ करना चाहिए। अब कौन से डायपर बेस्ट है मार्केट में उस बारे में हम बात करते हैं। मैंने कई सारे ब्रांड्स के डायपर यूज़ किए हैं, जैसे Huggies हो गया, मैमी पोको पैंट्स हो गया, Pampers हो गया, हिमालय के हो गए, तो आर फोर रैबिट के भी मैंने यूज़ किए हैं।
तो मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। वहाँ पर अभी मेरे पास सारे ब्रांड्स के डायपर तो अवेलेबल नहीं, क्योंकि अब मैं वो यूज़ नहीं करती हूँ। तो जो अभी मैं रिसेंटली यूज़ कर रही हूँ तो उसके बारे में मैं आपको बताऊँगी, और जो मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ तो उसके बारे में जो मेरा एक्सपीरियंस है वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। तो अभी जो यूज़ कर रही हूँ उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Huggies पैंट्स की। तो ये इस तरीके की पैकिंग में आता है और ये फिफ्टी रुपीज़ का पैकेट आता है। इसके बड़े पैकेट्स भी आते हैं। तो अभी मेरे पास ये वाला है, तो मैं आपको इसको दिखा देती हूँ। तो इसका कुछ डिज़ाइन इस तरीके से है। तो ये फ्रंट साइड से है एंड ये बैक साइड से है और इस, और इसमें काफ़ी अच्छा प्रिंट भी दिया गया है। तो अभी जो बात है सॉफ्टनेस की, तो इसकी सॉफ्टनेस भी काफ़ी अच्छी है। एंड आप देख सकते हो ये जो मिडिल में आपको दिया गया है ना, इससे काफ़ी अच्छा एब्जॉर्ब होता है और ये आपका टू थ्री आवर चल जाता है आराम से। तो इसकी जो ऑब्जर्विंग कैपेसिटी है वो काफ़ी अच्छी है, ये टू थ्री आवर तक चल जाता है। और इसकी जो प्राइस है वो टेन रुपीज़ का आपको एक डायपर पड़ जाता है। तो आप इसको ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो और जब आप बल्क में लेते हो तो थोड़ी बहुत आपको प्राइस कम भी पड़ जाते हैं। तो ये वाला मैं यूज़ कर लेती हूँ कभी-कभी। सेकंड हम बात करते हैं जो कि मैं सबसे ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, मैं स्टार्टिंग से इसको यूज़ कर रही हूँ। स्टार्टिंग में मैंने इसको यूज़ किया था, फिर धीरे धीरे करके और सारे ब्रांड्स भी यूज़ करे, लेकिन लास्टली मुझे यही पसंद आया। तो ये है मैमी पोको पैंट्स और ये इस तरीके की पैकेजिंग में आता है। ये फोर्टी डायपर्स का पैकेज है और इसके छोटे वाले पैकेट्स भी आते हैं। तो ये आपको अगर आप एक डायपर की बात करो तो ये आपको इलेवन रुपीज़ का पड़ जाता है। और अगर आप बल्क में ख़रीदते हो इनके पैकेट्स तो काफ़ी कम रेंज में पड़ जाते हैं, ऑफ़र चलते रहते हैं ऑनलाइन। अगर आप ऑफलाइन स्टोर से परचेज़ करते हो तो वो भी आपको इलेवन रुपीज़ के समथिंग ये पड़ जाते हैं। तो इसकी जो डिज़ाइन है वो इस तरीके की, ये फ्रंट में है एंड ये बैक साइड में है। तो अभी मैं यूज़ कर रही हूँ एस साइज़ और ये न्यूबॉर्न बेबी के लिए भी आते हैं। तो इसकी मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगी जब मैं इसको यूज़ करती थी, तो न्यूबॉर्न बेबी के लिए इसमें जो नेवल का एरिया होता है वो हमें अनकवर करना पड़ता है, तो उसमें न्यूबॉर्न बेबी वाले डायपर में यहाँ पर कट दिया जाता है, जिससे कि वो अनकवर रहता है, जिससे कि बेबी का जो नेवल का एरिया होता है वो टच नहीं होता है और आप इजीली उसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी बेबी का साइज़ चेंज हो गया है, तो ये अभी मैं यूज़ कर रही हूँ एस साइज़ और इसकी जो ऑब्जर्विंग कैपेसिटी है काफ़ी अच्छी है, आराम से थ्री फोर आवर चल जाता है। और मैं ऑनेस्टली आपको बता रही हूँ कि ये काफ़ी अच्छा डायपर है और मैं स्टार्टिंग से इसको यूज़ कर रही हूँ। ना तो इसमें कोई लीकेज की प्रॉब्लम हुई कभी कभी कभार एक दो डायपर लीक हुए हैं, लेकिन मोस्टली मुझे बिल्कुल भी लीकेज की इसमें प्रॉब्लम नहीं दिखी है। ना ही मुझे बेबी को कोई भी रैशेज़ की प्रॉब्लम इसमें दिखी है। तो ये मेरे एक्सपीरियंस पे तो एकदम नंबर वन पे मैं इसको रखती हूँ। मैंने Pampers का भी यूज़ किया है तो उसकी जो कैपेसिटी है वो थोड़ी मुझे कम लगी एंड उसमें लीकेज भी होता था, थ्री आवर ही चलता था। एंड जो हिमालय का है वो भी ऐसे ही चलता था, उसमें भी बेबी को लीकेज की प्रॉब्लम हुई थी। तो अभी जो मुझे बेस्ट लगा है वो है ये मैमी पोको पैंट्स एंड ये काफ़ी अफोर्डेबल भी है। अगर मैं इसको बल्क में लेती हूँ तो कभी ये नाइन रुपीज़ में एंड कभी ये टेन रुपीज़ में मुझे पड़ जाता है। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस डायपर के ऊपर। तो अभी बात करते हैं कि बेबी को रैशेज ना हो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो आपको रैशेज क्रीम यूज़ करना चाहिए। आप कोई भी मार्केट में बहुत सारी आती हैं, ज़्यादातर मैं अभी जो यूज़ करती थी वो है हिमालय की। और अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते हो रैशेज क्रीम तो आप उसकी जगह पर बोरो प्लस का भी यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देती है, कोई भी रैशेज़ नहीं होते हैं। मैंने भी यूज़ की है बेबी के लिए। एंड सेकंड, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप बेबी का डायपर चेंज कर रहे हो तो उस टाइम पर चेंज करने के बाद में आपको थोड़ी सी ऑयलिंग कर देनी है, ऑयल का मसाज दे देना है, तो उससे भी बेबी को रैशेज़ नहीं होते हैं। और आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जब आप बेबी का डायपर चेंज कर रहे हो तो तुरंत आपको दूसरा डायपर नहीं पहना देना है, आपको थोड़ा सा उसमें गैप रखना है। टेन टू ट्वेंटी मिनट्स का आप गैप रख सकते हो। और दिन में अगर पूरे दिन अगर आपको बेबी को डायपर यूज़ करना है तो आप कर सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं भी करती हूँ, लेकिन आपको थ्री टू फोर आवर के लिए आपको बेबी को डायपर फ्री रखना ही होगा। तो जब दिन में मैं बेबी को धूप सिकाती हूँ तो उस टाइम पर मैं बेबी को डायपर फ्री कर देती हूँ, तो उस टाइम पर डायपर फ्री टाइम मिल जाता है बेबी को। और जब भी मैं डायपर चेंज करती हूँ तो उसमें थोड़ा सा गैप दे देती हूँ, तो इससे आपके बेबी को कोई भी रैशेज़ नहीं होते हैं। और सर्दियों के टाइम में तो बेबी बहुत ज़्यादा सुसु करते हैं, तो उससे गीलेपन की वजह से बेबी को सर्दी भी हो सकती है, तो डायपर पहनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो मैं तो पूरे दिन बेबी को डायपर में रखती हूँ। क्लॉथ नैपी का भी कभी-कभी यूज़ करती हूँ, लेकिन वो सर्दियों में सूखती नहीं है, तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है। तो इसलिए मैं ज़्यादातर डिस्पोजेबल डायपर ही यूज़ करती हूँ। क्लॉथ नैपी का उतना ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिला है क्योंकि ये एक दो पी ही सोख पाता है, उसके बाद फिर आपको चेंज करना पड़ता है एंड उसको सूखने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो फिर तो ज़्यादातर मैं अभी डिस्पोजेबल डायपर का ही यूज़ कर रही हूँ।
तो ये था मेरा एक्सपीरियंस डायपर के ऊपर कि कौन सा डायपर मैं अभी बेबी के लिए यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे सच में बेस्ट लगा। इसका प्राइस भी अच्छा है और कोई भी रैशेज़ भी नहीं होते हैं बेबी को और फिटिंग तो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। अगर थ्री मंथ का बेबी है तो फिर आप एस साइज़ यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो और फिर वो आपके अकॉर्डिंग होती है। आप एक बार चेक करके देख लो कि कौन सी फिटिंग सही हो रही है आपके बेबी को, तो फिर आप उसी तरीके से यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। तो I hope आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और थोड़ा बहुत आइडिया हुआ होगा कि आपको कौन सा डायपर बेबी को यूज़ करना चाहिए एंड कैसे यूज़ करना चाहिए। तो अभी video को यहीं पर एंड करते हैं। अगर video पसंद आया है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें जिससे आपको मेरी सारी वीडियोस ऑन टाइम मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में।